हलो स्प्रेंट्स, आज हम आपको दिखाएंगे हमारा मून की और्बिटल मुवमेंट कैसे रहती है, हमारे अर्थ की और्बिटल मुवमेंट कैसे रहती है, हमारे सर्दी गर्मी कैसे होते हैं, हमारे दिन रात कैसे होते हैं, हमारा एकलिप्स कैसे होते हैं, सोलर एकलिप्स, कि यह आपका जो है सन है यह आपकी अर्थ है और यह आपका मून है यह आपका सन है यह आपका जो है मून है यह आपकी जो है यहां पर अर्थ है अब इसमें जो है मॉडल में देखने वाले बात यह है कि आपकी अर्थ जो है ध्यान दीजेगा यह आपकी जो है सीधी नहीं है इसका जो imaginary axis है यह इसका imaginary axis है इस imaginary axis के उपर जो है आपकी earth जो है tilt है यह आपकी 23.5 degree के उपर जो है tilt है इसका angle जो है वो 23.5 degree है ओके अब हम दिखाते हैं कि आपकी जो है rotation किसको कहते हैं और revolution किसको कहते है rotation के अंदर 24 hour के अंदर आपकी earth एक चक पुड़ा लगाती है जिसको rotation कहते हैं जिससे आपके दिन रात होते हैं अभी आप देखिए कि यह sunlight पढ़ रही है आपकी आर्थ के 50% हिस्से के अंदर आपकी आदे हिस्से के अंदर जो है इस सनलाइट पड़री है यहां प़े आपका दिन है और जोंस साइट है इससे पर लाया का इंदर वर से छीवाड़ी जो है तो यहां फार है त इस तक मतलब क्या हुआ बारा गंठे के इसके बिल्कुल बैक साइड के अंदर है तो इंडिया के अंदर इस टैम पर राद है देखिए आप इसकी जो मुवमेट है वो देखिएगा देखिए यह जो आर्थ जो है रोटेशन अपनी एक्सेस के ऊपर रोटेट कर रही है इससे आपके जो है डेनाइट होते हैं और जो सन के चारों तरफ जो चक्कर लगा रही है देखिए यह देखिए तो सन के चारों तरफ भी चक्कर लगा रही है सन के चारों तरफ चक्कर लगाती है 365 दिन के अंदर इन फैक्ट 365 और एक चुधाई दिन यानि कि आपका चार साल के अंदर जो है एक दिन पूरा हो जाता है जिसको हम जो है फेबरी में लीपीर लेते हैं तो नॉर्मली जो है 365 दिन और 6 घंटे 6 घंटे के अंदर जो है पूरा चक्कर काड़ती है सन के चार तरफ और अर्थ जो है अपनी धूरी के ऊपर अपनी एक्सेस के ऊपर जो है 24 घंटे गंदर गुनती है ठीक है तो दे नाइट जो है देखिए आप दे नाइट क्लीर होगे आपको बिल्कुल क्लीर है इसमें मॉडल में देखिए जो भी हिस्सा जो है सनलाइट के फ्रेंट में आता है वहाँ पर आपका डे होगा और बैक साइड जहाँ पर सनलाइट नहीं मिल रही है वह आपका जो है यह वाला हिस्सा जो है आपका यहाँ पर नाइट है और यह वाला हिस्सा जहाँ पर सनलाइट पड़ रही ह यह आपका यहाँ पर दिन है ठीक है अब हम देखते हैं कि आपका सोलर एकलिप्स और लुनर एकलिप्स कैसे होते हैं अभी देखिए यह इस टाइम पर जो है मैंने पोजिचन लाई है यह पोजिशन है आपकी सोलर एकलिप्स की solar eclipse में क्या हुआ कि आपका जो है moon जो है आपकी अर्थ और आपके sun के बिल्कुल बीच में आ गया है और यहाँ पर देखिए जितने हिस्से के अंदर जो है यह आपका grant जो दिखता है जिसको आप solar eclipse बोलते हैं कि आपकी जो है moon की shadow जो है आर्थ के ऊपर बढ़ रही है इतने से के अंदर यहाँ पर डार्क हो गए आपका तो इसको बोलते हैं आपका solar eclipse यहाँ पर जो है आपकी sunlight जो है इतने से के अंदर दिन में नहीं पहुँच रही है इसको बोलते है solar eclipse जिसमें जो है equation जो है ये बनती है कि moon जो है exact जो है आपके बिल्कुल दोनों के बीच के अंदर आ जाता है जिससे जो है sunlight को वो रोक लेता है इसको बोलते हैं आपका solar eclipse correct आप देखते हैं कि lunar eclipse कैसे होता है ओके अभी देखिए क्या हुआ अभी जो है यह हमारा जो है यहां पर moon है यह moon है हमारा यह हमारी अर्थ है यह हमारा sun है अब sun और moon के बीच में क्या हुआ अब जो sunlight जो है moon के उपर पढ़ने चीए थी वो सारी sunlight जो है हमारी अर्थ के उपर आ रही है और अर्थ ने जो है sunlight रोक ली है moon तक जाने के लिए जिसको बोलते हैं आपका lunar eclipse यानि आपके चंद्रमा के उपर जो है इस time पर sunlight नहीं पोच रही है अर्थ की shadow जो है वो इस time प आपके यहां पर moon पर पढ़ रही है जिसको आप बोलते हैं lunar eclipse चंद्रमा के उपर जो है grand ठीक है आप हम देखते हैं कि आपको यह मालूम है कि नौर्थ पोल पर जो है 6 मेने का दिन होता है और 6 मेने की रात होती है सेम आपका जो है साउथ पुल के उपर 6 मेने का दिन और 6 म यहां दीजेगा यहां पर यह वाला इसा यह वाला इसा आप देखी यह आपका north pole है और जो नीचे वाला इसा आप देख रहे हैं यहां पर यह आपका south pole है अब हुता क्या है क्योंकि आपकी earth 23.5 degree के ओपर tilt है इसकी वज़े से हुता क्या है कि आपका जो है north pole 6 मेने के देखी करके दिखाते हैं यह देखिए आपको यह वाला इसा जो है इस टैम पर जो है sun light में दिख रहा है यह वाला इसा यहां पर जो है आपका south pole है यहां पर आपको sun light नहीं मिल रहे हैं यह कितनी भी बार भी आपकी earth rotate कर जाए इस वाले हिस्से के अंदर आपकी 6 मिने तक जो है sun light रहेगी यह position कब change होगी यह position जो है आपके 6 मिने के बाद change होगी कैसे change होगी देखते हैं अभी देखिए north pole के ओपर sun light है north pole पर sun light है 24 hour में जो है इसका चक्कर पूरा हो गया इसकी rotation पूरी होगी तब भी जो है यहां पर sun light है लेकिन नीचे वाला जो इससा है वहाँ पर sun light नहीं है आपका जो south pole है वहाँ पर sun light नहीं है sun light पहुंच नहीं पा रही है क्योंकि tilt है आपकी अर्थ लेकिन नीचे की position और उपर की position जो है 6 मिने के बाद change होगी वो कैसे change होगी वो देखिए आ आप देखिए आप क्या हुआ आप आपका जो है जो नीचे वाला इससा है यह आपका जो आपका आपका साउथ पोल है लेकिन आपकी north pole पे जो है sunlight नहीं। नीचे नहीं है यहा आपके इतने इससे से खतम हो रही है। यह वाला इससा जो है dark zone के अंदर है और यह पूरा 6 मिने जब तक चपका और पूरा नहीं होगा, आर्थ का revolutionary का तब तक जो है इसकी position change नहीं होगी और 6 मिने तक जो है हमारे South Pole के अंदर स्टैंप जो है दिन रहेगा 6 मिने तक हमारे यहां पर North Pole के अंदर स्टैंप रात रहेगी ठीक है अब एक सवाज उठता है कि हमारे revolution जो होता है हमारे अर्थ का हमारे season change कैसे होते हैं उसे और season change भी ऐसे होते हैं कि हमारे North Hemisphere के अंदर जो है North Pole equator से जो है जो हमारा उपर का हिस्सा है उसको हम Northern Hemisphere बोलते हैं और equator से नीचे वाला जो हिस्सा है उसको हम लोग Southern Hemisphere बोलते हैं सीजन जो हैं क्यों होते हैं उसके बारे में जो हम जानते हैं अच्छा आपको यह तो मालूम ही होगा कि हमारे यर्थ जो है एंटिक लोकवाइज घूमती है तब ही हमारा सूरज जो है जो हमारा सूर्य है वह इस से जो है निकलता है और वैस्ट में छुपता हुआ दिखाय देता है हमारे को आप देखिए यह देखिए इस पोजिशन के अंदर क्या होता है इस पोजिशन में आपकी अर्थ जो है जो आपका साउथ पोल है वह टुवार्ड्स जो है सन वह ज्यादा जुका हुआ है और जो आपका Northern Hemisphere है वो आपका जो है दूर है इस टैम पे Southern Hemisphere वो जो है सन के बिल्कुल नजदीक है बिल्कुल नजदीक तो नहीं कहेंगे लेकिन हाँ कमपरेटिवली जो है नौर्थ वाला हेमिस्फियर है साउथ वाला हेमिस्फियर जो है सन लाइट के या सन के ज़्यादा नजदीक है तो इससे क्या हुआ इससे यह हुआ कि इस टैम पे आपके Northern Hemisphere के अंदर सरदीय आएंगी आपके Winters आएंगे और Southern Hemisphere के इस टैम पे आपक यहां पर आगर के चेंज जाएगी यहां पर आगर की क्या हुआ आपका जो है यहां पर South Pole को देखो और North Pole को देखिए Northern Hemisphere को देखिए और Southern Hemisphere को देखिए Northern Hemisphere जो है इस टैम पे आपके Sun के बीच में जो डिस्टैंस है वो इस टैम पे कम है और जो आपका Southern Hemisphere है वो Sun से दूर चला गया है टिल्ट होने की कारण है यह अगर यह सीधी होती अगर यह टिल्ट नहीं होती तो पूरे आर्थ के उपर जो है सेम तरीके के सीजन होते लेकिन यह टिल्ट है इसकी वज़े से जो है अमारे Northern Hemisphere और Southern Hemisphere और North Pole और South Pole के अंदर जो है सीजन का Day-Night का फरक पड़ता है अब आपके सामने जो है यह देखिए यह वाला इससा जो है स्टैम पे सन के नस्दीक है और नीचे वाला इससा सन से थोड़ा सा दूर चला गया है तो क्या हुआ फिर यहाँ पर आपका यहाँ पर समर्स आएंगी और नीचे आपके विंट साएंगी तो छे मिने के बाद जो है सीजन दुबारा चींज जो जाएगा ठीक है ठीक है स्टुगेंट्स काफी चीज़ा आपको क्लीर हो गई होगी आज तैंक्यू वेरी मॉच बाए